पूरे दुनिया में इसलाम का आकरमन हुआ, स्पेन से मंगोलिया तक छा गया, दिरी दिरे कालकर्म में वहां के लोग जा गये, उन्होंने आकरमन कारियों को पराष्ट किया, तो अपने कारिक्षेत्र में इसलाम सिकुड गया, सब ने सब बदल दिया, अब विदेशी तो यहां से चले गए, लेकिन इसलाम की पूजा कहां सुरक्षित चलती है, यहीं सुरक्षित चलती है, कितने दिन हुए, कितने सतक हुए, यह चल रहा है सहाजीवन, इसको न पहचानते हुए, और आपस के भेदों को ही बरकरार रखने वाली नीती चलाना, ऐसा करेंगे तो कैसा होगा, किसी ने इसको समझाना चाहिए न, यह समझदारी पक्की होती, तो हम अलग डिखते हैं, इसलिए अलग है, इस विचार से देश नहीं तूटता, सभी को यह समझना आवश्च्ट है, यह मात्रभूमी हमारी है, यह भूलकर हमारी पुजाएं अलग-अलग है, दो-चार विदेशी भी है, फिर भी एक समाझ के नाते हम इस देश के है, हमारे पुर्वज इस देश के पुर्वज है, इस वास्तविक्ता को क्यों हम स्विकार नहीं कर पा रहे हैं, हमारी जो विशिष्टता है, विविधता है, वो हमारे अलगाव का कारण बनती नहीं, बाकी दुनिया में बनती है, लिकिन हमारे देश में प्राचिन समय से, सब को समन्वाई के साथ साथ चलाने वाली संस्कृती विद्यमान है,